मैंने देखी मूवी Bullet Train और मूवी देखने के बाद मैं इतना ही कहूँगा, it's a perfect example of cinema. जी हाँ, मुझे ये मूवी काफ़ी अच्छी लगी और अगर ये रीमेक है किसी और मूवी का तो भी मैं इस जैसे कंटेंट को आज से 20-22 साल के बाद फिर से देखना पसंद करूँगा। इस मूवी का बेस प्लॉट है रिवेंज, बदला। शुरू में ये मूवी अपने नकाब से अच्छे से खुद को छुपा लेती है, मगर जैसे जैसे ट्विस्ट एंड टर्न्स आते जाते हैं स्क्रीन पे, वैसे वैसे इसमें इंटरेस्ट बढ़ता रहता है। ये मूवी इस एंगल के साथ एक दूसरे एंगल को सामने रखती है, वो है नज़रिया, मेन लीड का नज़रिया। हम सब समय के चक्कर में किस्मत के धागों से बंधे हुए हैं और सोचते हैं कि या तो बहुत ख़ास हैं हम या फिर किसी भी लायक नहीं हैं। मगर अगर तुम हो यहाँ तो बॉस तुम्हारे होने की वजह छुपी हुई है समय में। वक्त आने पे वो खुद तुम्हें बदल देगा। बोलते हैं ना कि लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आता है और सब कुछ बदल जाता है, वैसा ही कुछ। और मेन लीड का करेक्टर इसी का एक एग्जाम्पल है। वापस आऊँ इस मूवी Bullet Train पे तो ये मूवी काफ़ी ज़्यादा इंगेजिंग है अपनी स्टोरी में डाले हुए ट्विस्ट एंड टर्न्स के कारण। एक भी सीन इसका फालतू जैसा फील नहीं होता। सीन को बनने के लिए पूरा समय दिया जाता है, जिस वजह से जो इम्पैक्ट होता है सीन का वो फील होता है देखते हुए। परफॉर्मेंस का काम भी कमाल है इसमें। मेन लीड का करेक्टर बहुत ही सिंपल और मीनिंगफुल है। हमें पता है कि मेन लीड यही है, मगर सच में है ये डाउट बना रहता है, क्योंकि इसमें जिस तरीके से दूसरे करेक्टर आते जाते रहते हैं उसी हिसाब से मेन लीड पे भी डाउट होने लगता है। सिचुएशंस भले ही इस मूवी की एक ट्रेन के आसपास बनाई गई हैं, मगर कैरेक्टर्स को जो बैक स्टोरीज दी गई हैं वो हर एंगल से उनके एक्शंस और पॉइंट्स को जस्टिफाई करती हैं। अब बात करूं एक्शन की, तो बॉस एक्शन इसमें बहुत है और वो भी सलीके से ब्रेक लगा के दिखाया जाता है। स्टोरी कई बार वापस जाती है, मगर ऐसे ही नहीं जाती है, डाउट को क्लियर करने और बड़ा डाउट बनाने के लिए जाती है। सपोर्टिव कैरेक्टर्स काफ़ी ज़्यादा हैं इसमें, जो इस मूवी को और इंटरेस्टिंग बनाते हैं। इसलिए ये movie thrill, action, suspense, comedy और ड्रामेटिक जॉनर को छू जाती है। बीजीएम बॉस कम आवाज़ में बहुत बढ़िया है, मगर कुछ एक्शन सीन्स में मुझे पसंद नहीं आया। और आखिरी स्टेशन पे जो ट्विस्ट दिखाते हैं बॉस, माइंड ब्लोइंग। मैं ये नहीं कह रहा कि उसका कोई हिंट पहले दिया ही नहीं गया, मगर जिस हिसाब से सीन बाय सीन सब दिखाया जाता है वो ज़रूर तालियों के लायक है, क्योंकि उस सब को विलन का करेक्टर हमें बताता है। बाकी आप इस मूवी को फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हो, अगर उन्हें खून खराबे से कोई दिक्कत नहीं है तो। और फैमिली के साथ मैं इसलिए बोला क्योंकि इसमें ह्यूमर काफ़ी अच्छा है। एक बार बैठ गए देखने तो देखते देखते खुद ही कड़ियों को जोड़ने लग जाओगे और एक्साइटमेंट बनती रहेगी। और अगर आपको इसमें दिखाया जाने वाला वीएफएक्स अच्छा लगा और आप इस जैसे कंटेंट को सपोर्ट करना चाहते हो तो आप मेरी वीएफएक्स और साइंस फिक्शन से बनी प्लेलिस्ट को दूसरे चैनल mainimania पे जाके इमेजिन कर सकते हो। शक्तिमान और शी इज़ दी वन तो मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा। बाकी मुझे सुनने के लिए आपका थैंक यू।